दोस्तों आज की ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग भी Google Pay का इस्तेमाल करते हैं, GPay एप्लीकेशन का इस्तेमाल करते हैं और आप सीखना चाहते हैं किस तरीके से अपन Google Pay में अपना Bank Account को add करें बिना डेबिट कार्ड या ATM card के, तो आज की इस वीडियो में आपको हम कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं किस तरीके से आप Google Pay एप्लीकेशन में अपना Bank Account को add कर पाएंगे, वो भी बिना किसी डेबिट या क्रेडिट या ATM card के। तो इस पूरी वीडियो को आपको बिल्कुल ध्यान से देखना है, लेकिन उससे पहले आपको कुछ ज़रूरी बातें बताना चाहेंगे। सबसे पहली चीज़ कि आपका जो Google Pay का account है जिस भी नंबर से है वही नंबर आपके bank में रजिस्टर्ड होना चाहिए। मतलब जो आपने bank में अपना नंबर रजिस्टर्ड कराया हुआ है अपने account में, उसी नंबर से आपका Google Pay account होना चाहिए। पहला आपको ये ध्यान रखना है। दूसरा कि जो भी आप सिम इस्तेमाल कर रहे हैं उस सिम में, मतलब उसी नंबर में आपका मेन बैलेंस के अलावा एस एम एस सेंड करने वाला बैलेंस भी होना चाहिए। मतलब कि ऐसा मतलब नहीं है कि आपके फ़ोन लग रहे हैं या आपका नेट चल रहा है। आपको इस बात का विशेष ध्यान रखना है कि आपका जो मोबाइल में जो सिम लगी हुई है, जो Google Pay account की सिम लगी हुई है या bank account की सिम लगी हुई है, उसमें आपके मैसेज भी सेंड होना चाहिए, ठीक है। तीसरी और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि आपको वाईफाई का इस्तेमाल नहीं करना है, आपको अपने मोबाइल के नेट का ही इस्तेमाल करना है। एक और सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, आपको देखना होगा आपके मोबाइल की सेटिंग में जाके, ये सेटिंग देख लेते हैं कहाँ है अपनी मोबाइल की, <clears throat> एक मिनट रुक जाइए, कि आपकी जो मैसेज सेंड होने वाली सर्विस है वो आपकी सिम वन से या टू से है, तो पहले चेक कर लीजिएगा। आप आइएगा सिम सेटिंग में, देखिए यहाँ पे देखेंगे अपन, तो आप आएंगे सिम नेटवर्क में, तो यहाँ देखिए लिखा हुआ है जो मेरे मैसेज सेंड हो रहे हैं वो एयरटेल से हो रहे हैं। आपको ये कंफर्म कर लेना है, अगर आपके मोबाइल में दो सिम लगी हैं तो आपकी जो सिम Google Pay का जिससे account है उसी सिम से मैसेज आपके सेंड हो रहे हैं या नहीं हो रहा है। देख सकते हैं लिखा हुआ है सिम वन सिम टू। तो यहाँ से आपको अगर सिम दूसरी लगी सेट हो तो आपको पहले वो सिम को सेट करना होगा जिससे आपका Google Pay का account है और आपका bank का account है। in बातों को ध्यान रखना है और अब आपको आगे की स्टेप को फॉलो करना है, जिससे आपके लिए पूरी स्टेप बाय स्टेप मैं जानकारी देने वाला हूँ।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका अपना अंकित और आप देख रहे हैं technical sir YouTube channel. चलिए सीखते हैं किस तरीके से Google Pay में अपना Bank Account को add कर सकते हैं। सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको आना है Google Pay एप्लीकेशन में, ठीक है। जब Google Pay एप्लीकेशन में आ जाते हैं तो आपको सिंपल, अगर आपका लॉक लगा हो तो लॉक खोल लीजिएगा, ठीक है। लॉक खोलने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाता है। दोस्तों आप ध्यान दीजिए करना क्या है आपको, सिंपल अगर आप देखेंगे ऊपर की साइड में तो यहाँ आपको एक गोल गोल देखने को मिलता है आपका प्रोफाइल पिक्चर। जो भी आपने प्रोफाइल पिक्चर लगाया होगा Google Pay में वो आपको देखने को मिलता है। सिंपल आपको इस पर क्लिक करना है। जब आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाता है। तो यहाँ ध्यान दीजिए, लिखा हुआ है सेटअप पेमेंट मेथड। तो यहाँ देख पाएंगे आप, ये देखिए। तो यहाँ बताना चाहूँगा, यहाँ लिखा हुआ एक पे एक लिखा हुआ Bank Account, ठीक है, और सेकंड लिखा हुआ पे बिजनेस, डेबिट कार्ड वगैरह। तो आपको सिंपल करना क्या है, आपको Bank Account पे क्लिक करना है। जब आप Bank Account पे क्लिक करते हैं, अगर यहाँ आपका दोस्तों देखो, एक तो मेरा पहले से account add है, तो मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप दूसरा account add कर पाएंगे। सिंपल आपको करना क्या होता है, यहाँ पर लिखा हुआ है add account, देखिए लिखा हुआ है add Bank Account, ये आप देखिए गौर से add Bank Account, ये सिंपल आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जब आप क्लिक कर देते हैं, सिंपल ध्यान दीजिए, अब जिस भी bank में आपका account है उस bank को यहाँ से सिलेक्ट करना होता है। यहाँ काफ़ी सारे bank दिए हुए हैं। अब जिस भी bank में आपका account है उसको आप क्लिक करेंगे। तो मेरा जो bank account है वो पंजाब नेशनल bank की जगह, पंजाब नेशनल सॉरी मेरा जो account है वो स्टेट bank ऑफ इंडिया में है। पंजाब नेशनल bank का मेरा ऑलरेडी यहाँ पे add है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे स्टेट bank ऑफ इंडिया पे क्लिक करूँगा। जब क्लिक करेंगे तो यहाँ ऑटोमेटिकली फाइंडिंग फीडिंग तो ऐसा दिखाएगा और ये आपके नंबर से आपके bank account को फाइंड कर लेगा। सिंपल आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जब कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे यहाँ लिखाएगा add bank account. थोड़ा यहाँ आपको वेट करना होगा। चलिए कुछ सेकंड वेट करेंगे अपन यहाँ पे, तो आप देख पाएंगे आपका जो bank account है वो पूरी तरीके से Google Pay में add हो चुका है। जैसे आप देख पा रहे हैं यहाँ मेरा पहला account है और यहाँ मेरा दूसरा account आ चुका है। मुझे पूरी उम्मीद है आप लोग पूरा समझ गए होंगे।
दोस्तों मुझे उम्मीद है अगर आपने वीडियो अच्छे से देखा तो आप सीख गए होंगे किस तरीके से आपको Google Pay में अपना bank account को add करना है। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम अगर आपको आ रही है तो इस वीडियो के नीचे कमेंट करिएगा, मैं आपको रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूंगा। अगर वीडियो हेल्पफुल लगा हो, कुछ सीखने को मिला हो तो मैं आपसे हाथ जोड़कर निवेदन करूंगा इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और जो भी भाई और बहन हमारे चैनल पर नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आने वाले टाइम में आपको ऐसी ही कई सारी यूजफुल वीडियो देखने को मिलती रहे। चलिए दोस्तों मिलेंगे फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।